Hello friends, welcome to my channel ShynaGoyal. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको Panjab University b.ed के बारे में बताना चाहूंगी। Panjab University b.ed semester 1 की जो details हैं, यानी कि कौन से उसमें Subjects होते हैं, कितने marks के होते हैं, internal external, ठीक है, ये सारी कंप्लीट इंफॉर्मेशन मैं इस वीडियो में आपको देने वाली हूँ। So kindly watch the video till the end. So friends, ये हैं वो सारे Subjects जो आपने b.ed में, ठीक है, सेमेस्टर 1 में आपको स्टडी करने हैं। तो मैं इनके बारे में आपको बता देती हूँ। Starting from the F one point one, यानी कि जो फर्स्ट सब्जेक्ट, ये जो एफ वाले Subjects हैं 1.1, 1.2, 3, 4, 5, यानी कि philosophical basis of education, growth and development of learner, techniques of teaching education in contemporary India and ICT skill development. ये पांचों जो, अ, Subjects हैं ये सभी बच्चों के लिए कॉमन है, चाहे आप किसी भी स्ट्रीम से आए हों, आप बीए बैकग्राउंड से हो, ठीक है, साइंस बैकग्राउंड से हो, कॉमर्स बैकग्राउंड से हो, तो ये सारे पांचों Subjects आप सभी ने पढ़ने हैं। उसके बाद आते हैं पैडागॉगी Subjects, यानी कि पैडागॉगी 1 एंड पैडागॉगी 2। ये दोनों फ्रेंड्स देखिए सभी बच्चों के लिए डिफरेंट होंगे। जैसे मेरे टीचिंग जो Subjects थे वो थे कंप्यूटर एंड मैथमेटिक्स, तो मेरे पैडागॉगी Subjects हुए मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटर, ठीक है। तो वैसे ही अगर आपने जो भी अपने दो Subjects b.ed के लिए चूज किए हैं वही आपके ये Subjects होंगे, ठीक है। तो इसके बाद आते हैं आपके ईपीसी, यानी कि एनहांसिंग द प्रोफेशनल कैपेबिलिटीज। तो ये चारों भी आप सभी के लिए कॉमन होंगे। जो बेसिकली पैडागॉगी है ये डिफरेंट होंगे, बाकी सारे के सारे Subjects आप सभी बच्चों ने पढ़ने हैं, ठीक है। देखिए जो फर्स्ट 7 Subjects हैं, ठीक है, अ, पैडागॉगी 2 तक, एफ वन पॉइंट वन से लेके पैडागॉगी 2 तक, यही है मेन जो आपके रिटन एग्जामिनेशन वाले Subjects हैं। इसके बाद वाले जो हैं वो आपके जो कॉन्फिडेंस लेवल है इंक्रीज करने के लिए, आपको एक्टिव, अ, टीचर बनाने के लिए सारे Subjects, आई मीन एक्टिविटीज होती हैं, स्पोर्ट्स, योगा, प्री इंटर्नशिप, इन चीजों के बारे में आप पढ़ोगे। तो अगर इनका आपको सिलेबस चाहिए तो आप मुझे comment कर सकते हैं, मैं सिलेबस भी अपलोड कर दूंगी। तो अब देखिए इनकी मार्किंग स्कीम कैसे होती है, internal, external और जो टोटल marks होते हैं, ठीक है। तो जो फर्स्ट आपके 5 Subjects हैं ये होते हैं, इनके external marks 40 ईच होते हैं और internal आपकी जो असेसमेंट जाती है ये 10 marks ईच होते हैं और टोटल आपका 50 marks का ये रिटन एग्जामिनेशन होता है, ठीक है। इसके बाद जो पैडागॉगी Subjects हैं ये भी सिमिलरली 40 ईच और 10 इसकी internal असेसमेंट। और इसके बाद जो ईपीसी आपकी होती है वो टोटल इन टोटल आपके 100 marks की होती है, ठीक है। तो टोटल आपके जो marks आएंगे वो 450 में से आएंगे। एक बात मैं आपको बता दूं, जो प्री इंटर्नशिप है ये एक्चुअल में कोई सब्जेक्ट वगैरह नहीं है, ये आपको एक स्कूल में एक या काफी सारे स्कूल्स का एक्सपीरियंस देते हैं। 15 डेज आपने स्कूल में जाकर अपने Subjects पढ़ाने होते हैं, ठीक है। I hope this all information is clear to you.
स्टिल अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे comment भी कर सकते हो। चैनल की प्लेलिस्ट में आपको b.ed की बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी, question papers वगैरह, आप वहां से चेक कर सकते हैं। एंड वीडियो को like and share करें एंड चैनल को SUBSCRIBE करें with hit on the bell icon so that you get my latest upload. So see you friends in the next video. Till then keep Watching.